तो hey guys, this is your boy Aman Dhattarwal और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं GATE EXAM के बारे में। तो इस वीडियो का यार मकसद होगा आपको बताना कि आपको फर्स्ट ईयर में क्या पढ़ना चाहिए, सेकंड ईयर में क्या पढ़ना चाहिए, थर्ड ईयर में क्या पढ़ना चाहिए, फोर्थ ईयर में क्या पढ़ना चाहिए, आपको कोचिंग लेनी है या नहीं लेनी है, या फिर कितने बच्चे होते हैं जो कोचिंग लेके पास करते हैं इसको, या फिर कितने लोग होते हैं जो बिना कोचिंग के भी कर लेते हैं। अगर कोचिंग लेनी है तो कौन सी लें, ऑफलाइन कोचिंग लें या ऑनलाइन कोचिंग लें, ऑनलाइन कोचिंग में भी ऑनलाइन कोर्स लें या पेन ड्राइव कोर्सेज लें। ये सारी चीजें हमें वीडियो में डिस्कस करनी थी। पर वो सारी चीजें करने से पहले यार मैं आपको पहले GATE EXAM के बारे में थोड़ा बताना चाहता हूं, क्योंकि इंडिया में यार इस GATE एग्जामिनेशन को बहुत अंडररेटेड मानते हैं। ठीक है, किसी के मुंह पे भी आप बोलो यार GATE EXAM, उनके दिमाग में सबसे पहले आता है Mtech Phd. नहीं यार Mtech Phd नहीं करनी तो GATE का तो सवाल ही नहीं उठता। नहीं, GATE EXAM का मतलब आपका सिर्फ Mtech Phd नहीं है यार, इसके अलावा बहुत सारी चीजें हैं। और अभी जब आपको मैं ये सारी चीजें बताऊंगा तब आपको ये चीज रियलाइज होगी कि अपने आप में एक बहुत बड़ा बहुत बड़ा एग्जाम है, स्पेशली उन बच्चों के लिए यार जिनका कॉलेज उतना अच्छा नहीं है, जो बारहवीं में इतना अच्छा नहीं कर पाए थे जेईई मेंस वगैरह में, या फिर जिन बच्चों को स्ट्रीम अपनी मनपसंद नहीं मिली, वो कॉलेजेस जहां पे प्रोडक्ट बेस्ड कंपनीज नहीं जाती, उन बच्चों के लिए ये एग्जाम जन्नत है। ठीक है, यहाँ पे आपको स्टेबिलिटी भी मिलेगी सरकारी नौकरी वाली। यहाँ पे आपको कुछ ऐसे ऐसे कोर्सेज भी मैं बताऊंगा जिनका पैकेजेस इतना बड़ा है कि आप सुन के मतलब शॉक हो जाओगे। आप Mtech और Phd में इंटरेस्टेड नहीं हो तब भी मैं इंसिस्ट करूंगा कि आप वीडियो की शुरुआत के पांच से सात मिनट जरूर देखो। ठीक है यार, क्योंकि हमें अपने सारे करियर ऑप्शंस पता होने बहुत जरूरी है। आप में से काफी लोग होंगे जिन्हें जो मैं अभी बताऊंगा ये सारी चीजें पता जरूर चलेंगी, पर आज से तीन चार साल बाद, ठीक है, जब टाइम निकल चुका होगा, या फिर कुछ होंगे जिन्हें पता ही नहीं चलेगी। तो ऑप्शन सारे देख लो, उसके बाद पसंद ना आए तो बचा हुआ आधा वीडियो मत देखना, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि प्रिपरेशन कैसे करनी है। GATE EXAM देने के बाद आपके पास पहला ऑप्शन होता है PSU'S. PSU'S क्या होते हैं? PSU'S होती है government owned companies. Government owned companies मतलब वो कंपनी जहां पे आधे से ज्यादा शेयर गवर्नमेंट के पास होता है। ठीक है, आधे से ज्यादा कंपनी गवर्नमेंट के पास होती है, वो गवर्नमेंट ओन्ड कंपनी, जैसे कि B H E L, B S N L, N T P C, GAIL, O N G C और पचास और कंपनीज हैं। ठीक है यार, क्यों करना चाहिए PSU'S? जैसे सरकारी नौकरी में स्टेबिलिटी होती है, उसका अपना एक सोशल स्टेटस होता है, उसकी अपनी कुछ पर्क्स होती हैं। सिमिलरली PSU'S में भी स्टेबिलिटी होती है, पर्क्स होती है। भैया सैलरी कितनी होती है? सैलरी इसमें यार आप आठ से दस लाख, बाकी यूजुअली आपकी दस से चौदह लाख के बीच में लाई करेगी। अब हम यार अपनी सेकंड चॉइस के बारे में बात करते हैं। सेकंड चॉइस है हमारी Mtech, MS और Phd. अब MS इंडिया में भी होती है, आपको यूएस जाने की जरूरत नहीं है। काफी लोग सोचते हैं MS मतलब यूएस है, नहीं। अब इन तीनों के बीच में कुछ डिफरेंसेस हैं, मैंने लिख रखे हैं, थोड़ा थोड़ा मैं आपको जल्दी से समझा देता हूँ। Mtech हमारा दो साल का होता है, MS हमारा दो से तीन साल का होता है, फ्लेक्सिबल है, दो में भी कर लो, तीन में भी कर लो। Phd हमारा चार से पांच साल का होता है। ये हमारा इंडस्ट्री फोकस्ड होता है, ये दोनों हमारे रिसर्च फोकस्ड होते हैं। यहाँ पे हम फर्स्ट सेकंड थर्ड सेमेस्टर में कोर्स की पढ़ाई कर रहे होते हो। कोर्स की पढ़ाई मतलब जैसे अभी आप बीटेक में कर रहे हो, ठीक है, किताब पढ़ी, एग्जाम दिया, ये होता है कोर्स की पढ़ाई। और फोर्थ सेमेस्टर में आप प्रोजेक्ट वर्क कर रहे होते हो। यहाँ पे आप अपना फर्स्ट सेमेस्टर में कोर्स की पढ़ाई कर रहे होते हो, सेकंड थर्ड फोर्थ सेमेस्टर में आप अपना प्रोजेक्ट वर्क कर रहे होते हो। Phd में आप अपना फर्स्ट सेकंड सेमेस्टर कोर्स की पढ़ाई कर रहे होते हो, उसके बाद बाकी सारा टाइम में आप प्रोजेक्ट वर्क कर रहे होते हो, ठीक है। ये डिफरेंस समझ में आ गया। यहाँ पे वही कोर्स वर्क पे फोकस, प्रोजेक्ट वर्क पे फोकस, प्रोजेक्ट वर्क पे फोकस। यहाँ पे हमें एक हाई GATE स्कोर चाहिए। हाई GATE स्कोर क्या मतलब इसका अभी बताता हूँ। यहाँ पे हमें लो GATE स्कोर चाहिए, Phd में भी लो GATE स्कोर चाहिए। लो GATE स्कोर का मतलब क्या है कि अगर आपका GATE स्कोर कम आया पर उसके बावजूद भी आप एक अच्छे कॉलेज से MS का कोर्स कर सकते हो। हो सकता है उसी रैंक पे आपको उसी अच्छे कॉलेज में Mtech का कोर्स ना मिले। मतलब कि ज्यादा बच्चे MS के लिए ऑप्ट नहीं करते, क्यों? क्योंकि ये थोड़ा रिसर्च ओरिएंटेड ज्यादा होता है, ठीक है, सिंपल। यहाँ पे यार आप टीचिंग असिस्टेंट बनते हो। ये क्या है? Half time teaching assistant. BTech के सारे स्टूडेंट जानते होंगे इसका मतलब क्या है यार, वो आपके लैब में जो आते हैं ना हमारे टीए, टीचिंग असिस्टेंट, या फिर कभी कभी क्लासेस भी लेते हैं, तो उनका काम क्या होता है यार, आपको आठ घंटे पढ़ाना होता है हर हफ्ते और आपको बारह हजार चार सौ रुपए मिलते हैं, ठीक है। एक तरह से बारह हजार चार सौ रुपए सरकार आपको देती है हर महीने पढ़ने के लिए कि बच्चा पढ़ रहा है, हायर स्टडी कर रहा है, तो इसको हर महीने हम बारह हजार चार सौ रुपए देंगे। सिमिलरली यहाँ पे होता है हमारा H T R A, half time research assistant. P H D में आपके पैसे बढ़ जाते हैं यार, पच्चीस हजार रुपए आपको मिल जाते हैं। साथ में आपको यार गवर्नमेंट क्वार्टर्स भी मिलते हैं, ठीक है, क्योंकि Phd के वक्त तक यार लोगों की जनरली शादियां हो जाती हैं, तो सरकार कहती है अच्छा शादी हो गई, चलो ये अब ये अपार्टमेंट भी ले लो। तो काफी सारी पर्क्स है यार, ठीक है। मतलब आप पढ़ाई कर रहे हो, आपको एक मकान भी मिला है, आपको पच्चीस हजार रुपए भी मिलेंगे महीने के सिर्फ पढ़ने के, और पच्चीस हजार है पहले दो साल के लिए यार, उसके बाद बचे हुए तीन साल के लिए आपके अट्ठाईस हजार है। बाकी यार जून जुलाई में एक प्रोविजन भी आया था कुछ कि सत्तर हजार रुपए मिलेंगे उन बच्चों को जिनका एट सी जी पी ए से ऊपर होगा, ठीक है। तो अब अपना थर्ड चीज पे आते हैं यार हम, वो है आप स्टडी अब्रॉड। हाँ, आप GATE EXAM दे के बाहर पढ़ने जा सकते हो। भैया कौन कौन सी कंट्रीज में पढ़ने जा सकते हैं? आप जर्मनी में जा सकते हो, आप सिंगापुर में जा सकते हो। भैया मुझे इन दोनों में नहीं जाना, मुझे तो यू एस ए जाना था, तो मेरे तो किसी काम का नहीं हुआ। नहीं, यू एस ए भी जा सकते हो, एक तरीका है, ध्यान से सुनते रहो। जर्मनी और सिंगापुर जा सकते हो यार, और साथ में आपको स्टाइपेंड भी मिलेगा। अब आप बोलोगे यार भैया जर्मनी तो मैं बिना GATE EXAM के भी चला जाऊंगा। बिना GATE EXAM के तो चले जाओगे यार, पर आपको फिर स्टाइपेंड नहीं मिलेगा, ठीक है। स्टाइपेंड स्टाइपेंड कौन देगा यार? स्टाइपेंड आपको वहां की गवर्नमेंट देगी। कैसे देगी? जैसे मान लो अगर आपका सिंगापुर में हुआ, ठीक है, तो आपको हर महीने आप GATE स्कोर अपना दिखा के अगर एडमिशन लेते हो तो आपको स्टाइपेंड मिलेगा। जैसे फॉर एग्जांपल वहां सिंगापुरी डॉलर है तो आपको हर महीने के पांच सौ से छह सौ सिंगापुरी डॉलर मिल गए हर महीने, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे काम चल रहा था वैसा ही कुछ काम यहाँ पे होगा आपको। अच्छा भैया हम क्या क्या देना पड़ेगा हमें? आपको अपना GATE स्कोर सबमिट करना है, ठीक है, GATE स्कोर सबमिट करना है। और क्या करना है भैया? कोई एग्जाम देना पड़ेगा, जी आर ई देना है, टोफल देना है, कुछ और एग्जाम देना पड़ेगा? ऐसे ही थोड़ा ना ले लेंगे, ऐसे ही ले लेंगे, बस GATE स्कोर दिखाना है। क्या सही में? हाँ सही में। कैसे? GATE स्कोर दिखाना है प्लस एक लेटर देना है। लेटर में क्या लिखना है भैया? लेटर में ये लिखना है, अपने कॉलेज से लिखवा के लाना है कि भैया आपने अपने चार साल का कोर्स इंग्लिश में किया था, बस बस इतना ही करना था, ठीक है। कॉलेज से अपना लिखवा के ले आना, अपने चार साल का कोर्स इंग्लिश में कराया था, यही चाहिए था। GATE score plus letter plus S O P. S O P क्या होता है भैया? सम ऑफ प्रोडक्ट्स? नहीं, सम ऑफ प्रोडक्ट्स नहीं होता। ये क्या है? Statement of purpose. Statement of purpose भैया आप उस कॉलेज को ज्वाइन क्यों करना चाहते हो, विदेश में क्यों जाना चाहते हो, बस ये चीज।
ये तीन चीज सबमिट कर देना और आप विदेश चले जाओगे। कितना सस्ता, मतलब कितना सस्ता, कहाँ आप कितने पैसे खर्च कर रहे थे, अलग एक जी आर ई का एग्जाम दे रहे थे। अब बोलोगे भैया पर मैं यू एस ए तो पहुंचा ही नहीं, मेरे को तो यू एस ए जाना। अच्छा यू एस ए जाना था तो सिंगापुर से चले जाना यार, एक बार ये दो साल का कोर्स कर लिया उसके बाद निकल जाना, उसके बाद वहां से जाना तो आसान है ना, बजाय वही अपने घर वालों से पैसे लो, बहुत सारे पैसे इन्वेस्ट करो। एक रास्ता ये भी है, तो इसको कंसिडर कर सकते हो। अगर आप चाहते हो मैं इस पे और खोल के बनाऊं तो कमेंट सेक्शन में बता देना। अब तीसरा ऑप्शन देखते हैं, एम बी ए। अच्छा GATE स्कोर से एम बी ए भी कर सकते हैं। हाँ भाई एम बी ए भी कर सकते हो। कहाँ से? NITIE Mumbai. क्या है भैया ये, क्या है, क्या पहली बार नाम सुन रहा हूँ, कुछ सुना नहीं। बहुत अच्छा कॉलेज है, बहुत अच्छा कॉलेज है। क्या रैंकिंग है, ऊपर के टॉप ट्वेंटी में आ जाता है हर बार। अच्छा फिर तो पैकेज अच्छा होगा। हाँ यार सत्रह लाख का पैकेज, ओ हो हो ये तो बहुत बढ़िया पैकेज दे दिया, इतना तो और ही नहीं देते। एफ एस एफ एम एस वगैरह का अठारह जाता है, आई I am S वगैरह का बीस लाख जाता है। तो उस हिसाब से तो भैया ठीक है, क्योंकि काफी बच्चों के यार हमारा वो कंफ्यूजन होता है, भैया मैं GATE दूं या फिर एम बी ए दूं, मैं अभी कंफ्यूज हूं, मुझे पता नहीं मैं कल क्या करना चाहता हूं, अभी तक मैं डिसाइड नहीं कर पा रहा। GATE दे दो, उसके बाद आप एम बी ए भी कर सकते हो। चीजें समझ में आ रही हैं, क्लियर हो रही हैं थोड़ी, तो इसलिए क्या करता हूँ बीच बीच। और क्या मिलेगा, और क्या, और क्या मिलेगा भैया, और क्या मिलेगा? और भाई बारह हजार चार सौ की स्टाइपेंड में मिलेगी, स्टाइपेंड मिलेगी हर महीने, हाँ हर महीने मिलती है। तो देख रहे हो यार कितने फायदे मिल रहे हैं। अच्छा और क्या हो सकता है भैया GATE EXAM के बाद? और यार और हमारा आप फेलोशिप ले सकते हो आई I am fellowship ये क्या होता है? और आई I am ये तो बहुत बड़ा नाम था, इसके बाद मिल जाता है ये, हाँ इसके बाद मिल जाता है। फेलोशिप मतलब, फेलोशिप क्या होता है? Phd. Phd भैया Phd नहीं करने वाले, देखो यार इतना ऑलरेडी पढ़ चुके हैं और हमारे पढ़ने की बस की नहीं है, ये ज्यादा हो गया, ये नहीं करेंगे, क्यों करें हम ये? भाई तुम्हें स्टाइपेंड मिलेगी। स्टाइपेंड कितनी मिलेगी? स्टाइपेंड डिपेंड करता है कौन सा आई I am आपको मिलता है, पर बीस से तीस हजार के लगभग मिलेगी, ज्यादातर की पच्चीस से ऊपर ही है, पर फिर भी बीस से तीस हजार की आपको हर महीने स्टाइपेंड मिलेगी, हर महीने। हाँ भाई हर महीने स्टाइपेंड मिलेगी। और और क्या मिलता है भाई? हॉस्टल देते हैं, आपको पता है हॉस्टल। भैया कुछ में हॉस्टल्स की इतनी फैसिलिटीज नहीं आई I AIIMS में, उस केस में क्या होता है, उस केस में यार अगर आप बाहर रहते हो ना, तो बाहर रहने के भी आपको फिर हाउसिंग अलाउंस मिलता है साढ़े आठ हजार का हर महीने। अच्छा ठीक है, तो मतलब घर वर ये भी आपको प्रॉपर देंगे। और क्या मिलता है भैया? पांच साल का कोर्स, पांच साल का कोर्स नहीं होगा, पांच साल के कोर्स के बाद पैंतीस से चालीस लाख रुपए का पैकेज है। अब कर लेंगे, ठीक है अब कर लेंगे, पैसे पहले बताने थे भैया, ये आपने लेट नहीं करना था। और कोई चॉइस है भैया? और कुछ? हाँ यार एक चॉइस और है, क्या है क्या है क्या है? Core company job. Core company job ये ये तो अभी फोर्थ ईयर में हमारे यहाँ प्लेसमेंट देने आएंगे, तो इनके लिए मैं अलग से GATE EXAM क्यों दूं? नहीं नहीं नहीं, ये कंपनी सारे कैंपसेस में नहीं आती प्लेसमेंट देने, जो नीचे के कैंपसेस हैं उनमें नहीं आएंगी, तो उसके लिए आपको अलग से हम GATE EXAM देंगे और घुस जाएंगे। कैसे घुसेंगे भैया? क्या चाहिए होगा? GATE स्कोर चाहिए होगा, GATE स्कोर और साथ में क्या चाहिए होगा? रेज्यूमे। रेज्यूमे रेज्यूमे क्या होता है? वो एक पन्ना होता है ना जिसमें आप दसवीं के नंबर, बारहवीं के नंबर, अपने सारे प्रोजेक्ट वर्क और आपने नीचे क्या क्या पहाड़ तोड़े हैं वो सारे लिखते हो, वो होता है रेज्यूमे। क्या करना भैया? ये करो, इसके साथ इसको करो, अटैच करो दोनों को और ईमेल कर दो कंपनी को, और कुछ नहीं। उसके बाद क्या होगा? उसके बाद उनसे रिप्लाई आएगा क्या कि आपको जॉब मिल चुकी है। ठीक है, सिंपल प्रोसीजर। तो होपफुली आपको ये सारा समझ में आ गया होगा।
तो अब फर्क नहीं पड़ता यार, आप आई I T में हो, आप एन आई I T में हो या और किसी कॉलेज में हो, ठीक है यार, आप इन सभी कॉलेजेस में जा सकते हो। एक छोटी सी चीज, यहाँ पे सिर्फ इंजीनियर्स जा सकते हैं, नॉन इंजीनियर नॉन इंजीनियर्स नहीं जा सकते, ठीक है, नॉन इंजीनियर्स नहीं जा सकते। एक चीज बताना भूल गया था मैं। ओके, तो अब अपने वीडियो पे जंप करते हैं यार। इसको मेरे मेरे को अलग वीडियो बना देना चाहिए था ना, लंबा होगा। तो अब जिनको यार GATE EXAM देना है, जिनको लगता है ये अच्छी चीज है, आगे देखते रहो कैसे पढ़ना है। जिनको लगता है अच्छी चीज नहीं है तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो, अच्छा लगा तो शेयर करो, ठीक है, और बाकी साथ में चलो। तो अब यार हम बात करते हैं कि प्रिपरेशन कैसे करनी है इसकी। अब ये स्टेप वन है यार, ठीक है, इसके बाद याद दिलाना मुझे स्टेप टू थ्री फोर भी आपको बताने हैं। ये कुछ क्वेश्चंस हैं जो कि आप लोगों ने कमेंट सेक्शन में डाले थे, तो इनका आंसर देंगे। तो question number one, when to start preparation. Now assuming कि यार अभी जितने भी बच्चे देख रहे होंगे, या तो वो फर्स्ट ईयर के होंगे, सेकंड ईयर के होंगे, या फिर क्लास ट्वेल्थ के बच्चे होंगे जिनको नहीं देखना चाहिए वीडियो, तो उन बच्चों को यार अपने जितना जल्दी हो सके उतनी प्रिपरेशन स्टार्ट करनी है। तो अगर आप फर्स्ट ईयर में फर्स्ट ईयर से स्टार्ट कर दो, अगर आप सेकंड ईयर में हो तो जितना जल्दी हो सके उतना स्टार्ट कर दो। अब फर्स्ट ईयर में कितना पढ़ना है, क्या पढ़ना है, वो अभी हम थोड़ी देर बाद में बात करेंगे। अब इसमें एक छोटा सा क्वेश्चन ये भी होता है कि भैया मिनिमम कितना टाइम लगेगा इस एग्जाम को क्रैक करने में। तो मिनिमम यार एक बच्चा था जिसने एक सौ पांच दिनों में इस एग्जाम को क्रैक किया था, वो था रैंक वन, वो मैकेनिकल स्ट्रीम से था और उसने कंप्यूटर साइंस वाली में एग्जाम दिया था और उसने एक सौ पांच दिन में खत्म कर लिया था। भैया वो तो टॉपर था, हम कर लेंगे। हाँ यार आप भी कर सकते हो, पर डिपेंड करता है, कुछ कंडीशंस हैं। अगर आपने अपनी इंजीनियरिंग के दौरान अपने सारे सब्जेक्ट्स अच्छे से पढ़े हैं तो आपको उतना टाइम नहीं लगने वाला। अगर आपने उतने अच्छे से नहीं पढ़ा तो आपको ज्यादा टाइम लगेगा। क्यों? इसलिए क्योंकि हमारा GATE का सिलेबस और हमारा जो इंजीनियरिंग का सिलेबस होता है वो काफी सत्तर परसेंट से ज्यादा मैच करता है, ओवरलैप करता है। तो अगर आपने अच्छे से इंजीनियरिंग के दौरान पढ़ा है तो समझ गए। Second question, can I crack GATE without coaching? हाँ, आप अपना GATE EXAM बिना कोचिंग के क्रैक कर सकते हो। इनफैक्ट बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो अपना GATE EXAM बिना कोचिंग के करते हैं। तो भैया क्या कोचिंग नहीं लेनी चाहिए? कोचिंग का क्या फायदा है? कोचिंग का फायदा वहां पे आता है यार, दो केसेस में आता है। पहला केस हमारा होता है कंसिस्टेंसी मेंटेन करने में। आप जब कॉलेज में होते हो आपकी अलग अलग चीजें आती रहती हैं, आपकी सोसाइटीज आती रहती हैं बीच में, कभी आपका फेस्ट आता है, कभी आपका मिड सेम आता है, कभी आपका एंड सेम आता है, कभी आपका प्रोजेक्ट वर्क आता है, कभी कुछ आता है। तो ऐसे में हमारी कंसिस्टेंसी ब्रेक हो जाती है, रेगुलर पढ़ाई नहीं हो पाती। तो कोचिंग वहां पे काम करती है यार, ठीक है। आपका हर हफ्ते क्लासेज हो रही होंगी, तो हर एक ब्रेक के बाद आपके कुछ टेस्ट हो रहे होंगे, तो आपकी एक कंसिस्टेंसी मेंटेन रहती है। प्लस अगर आप कोचिंग जाते हो, एक अर्ली फेज में जाते हो, तो फिर आपके जो कॉलेज में आपकी पढ़ाई हो रही है वहां पे भी आपको एक थोड़ा बेनिफिट मिलता है, एक एज मिलता है बाकी बच्चों के ऊपर। तो पहला फायदा वो हो गया। दूसरा फायदा यार, कुछ बच्चों को बुक फोबिया होता है। ये मोटी मोटी इंजीनियरिंग की किताबें कुछ बच्चे खुद से नहीं पढ़ पाते। वो कहते हैं कि यार हम पढ़ तो लेंगे पर हमें कोई पढ़ा दो, खुद से नहीं पढ़ना, हमें कोई समझा दो, हम समझ लेंगे। अगर आप उस कैटेगरी में लाई करते हो यार तो आपके लिए कोचिंग बेनिफिशियल है, ठीक है। पर एक सेकंड के लिए पॉज मार लो, ये जो दोनों आपके नुकसान थे, इन दोनों कंसिस्टेंसी और बुक फोबिया, इन दोनों का सोल्यूशन मेरे पास है, वो मैं अभी थोड़ी देर में आपके पास बता दूंगा, ठीक है। अब कुछ बच्चे होते हैं यार, कोचिंग का एक नुकसान भी है जो मैं आपको छोटा सा बताऊं, जो मुझे लगा वो ये है कि आपकी जो GATE की कोचिंग होती है यार, ये बहुत लंबी होती है, छह छह घंटे की, सात सात घंटे की, आठ आठ कोचिंग की सिंगल डे में, ठीक है। मतलब आप कॉलेज जा रहे हो यार मंडे टू फ्राइडे, तो अब उसके बाद सैटरडे संडे जब आप कोचिंग में जाओगे तो वो सात सात आठ आठ घंटे की लंबी क्लासेस होती है और उसके बाद आपको रिवाइज भी करना है। तो ये चीज कुछ बच्चों के लिए हेक्टिक हो सकती है, ठीक है। कुछ बच्चे होते हैं जो एक घंटे की पढ़ाई के बाद सो गए, ठीक है, बाकी नहीं पढ़ पाते वो छह छह सात सात घंटे। तो अगर आप वैसे बच्चे हो, आप ऑनलाइन कोर्सेज लो, ठीक है। जो एक काफी बच्चे एक क्वेश्चन पूछते हैं, ऑनलाइन लें या फिर ऑफलाइन कोचिंग लें, तब आप ऑनलाइन कोचिंग ले लो, उसका फायदा है, क्लासरूम में पढ़ सकते हो, घर में पढ़ सकते हो, सोफा पे ऊपर पढ़ सकते हो, पेड़ पे पढ़ो, कहीं पे भी पढ़ो, आराम से पढ़ सकते हो, बार बार उसे रिपीट भी कर सकते हो, कोई चीज समझ में नहीं आई। ऑनलाइन कोर्सेज का नुकसान क्या है? ऑनलाइन कोर्सेज का नुकसान ये है, आप अपने डाउट्स क्लियर नहीं करा सकते ऑन the point. मतलब आपको कोई डाउट आया तो आप यूं नहीं कि भाई उठ के बैग उठा के कोचिंग में गए और अपना क्लियर कर लिया, नहीं, आपको ईमेल लिखना पड़ता है। एक तो ईमेल लिखना इतना गंदा काम है, हर कोई लिखता नहीं, और अगर आपने लिख भी दिया तो यार उसका रिप्लाई आएगा ही आएगा, इसकी कोई गारंटी नहीं है, ठीक है यार। तो ऑनलाइन का बस एक नुकसान है, आपके डाउट क्लियर नहीं हो पाते। बाकी काफी बच्चों को ऑनलाइन सूट करेगा। क्या ऑनलाइन और ऑफलाइन, ऑफलाइन में तो बड़े बड़े नाम है, बड़े बड़े इंस्टीट्यूट्स हैं, ऑनलाइन में इतने छोटे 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 इंस्टीट्यूट्स हैं, उनका इतना नाम नहीं है, तो क्या उनका लेवल ऑफ पढ़ाई सेम है? हाँ भाई, लेवल ऑफ पढ़ाई सेम है। आप ऑनलाइन अगर एक अच्छी जगह से करते हो तो वो भी उतना ही पढ़ाएंगे, ऑफलाइन आप किसी बहुत बड़े इंस्टीट्यूट से करते हो वो भी सेम चीज पढ़ाएंगे। अब हम बात करेंगे यार उन बच्चों की जो सेल्फ स्टडी कर रहे हैं। तो सेल्फ स्टडी ऐसे तरीके से हम करेंगे यार कि हमारी कंसिस्टेंसी भी मेंटेन रहे और जो बुक फोबिया वाली चीज थी वो भी हमारी सॉल्व हो जाए, ठीक है। और बहुत सिंपल तरीका है, आराम से सुनो। सबसे पहला स्टेप है यार, आपको अपने GATE EXAM का सिलेबस निकालना है, ठीक है। तो इसका प्रिंट निकाल लिया, step one over. Step two है कि आप जिस भी सेमेस्टर में हो उस सेमेस्टर में कौन कौन से सब्जेक्ट्स आप पढ़ने वाले हो, उसकी एक लिस्ट बना लो। निकाल ली, दोनों काम कर लिए। अब मैच the following करना है, ठीक है। मैच the following मतलब अगर आपके फर्स्ट ईयर में ये देखो कि ऐसे कौन कौन से सब्जेक्ट हैं जो कि आपके GATE EXAM में भी आपसे पूछने वाले हैं। तो जनरली हो सकता है किसी कॉलेज में कम ज्यादा हो, पर यही रहता है थोड़ा बहुत। आपने देखा इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जो मेरे फर्स्ट ईयर में भी है और जो मेरे इसमें भी है। तो आपको क्या करना है, इसको अच्छे से पढ़ लो बस बस, ठीक है। अच्छे से मतलब इसके आपको प्रीवियस ईयर भी सॉल्व करने हैं और इसका आपको क्वेश्चन बैंक भी सॉल्व करना है। भैया प्रीवियस ईयर तो पता था, ये क्वेश्चन बैंक क्या होता है, और प्रीवियस ईयर भी थोड़ा और समझा दो अच्छे से, ठीक है, समझाता हूँ। प्रीवियस ईयर यार आपको बहुत सारी पब्लिकेशन मिल जाएंगी मार्केट में, आपको वो करनी है जिनमें एक तो आपको चैप्टर वाइज मिल जाए, ठीक है, ऑब्वियसली सब्जेक्ट वाइज तो होना ही चाहिए, ठीक है, और और भी अच्छा होगा अगर आपको टॉपिक वाइज मिल जाए, भैया इतना बोल ही रहे हो तो आप ही नाम बता दो ना। यार नाम मैं बता दूंगा बट नाम लेना अच्छा नहीं होगा, ठीक है। मैं जनरली कोचिंग इंस्टीट्यूट्स के नाम लेता नहीं क्योंकि मैं क्यों किसी का दुश्मन बनूं, <laughs> समझ रहे हो। तो यार उनके आप प्रीवियस ईयर्स ले सकते हो, ठीक है, तो वो आपको साथ में सॉल्व करने हैं। ये पढ़ा प्रीवियस ईयर साथ में सॉल्व कर लिए, साथ में क्वेश्चन बैंक। क्वेश्चन बैंक क्या होता है? क्वेश्चन बैंक यार इनके बेसिकली प्रेडिक्टेड क्वेश्चंस होते हैं। प्रेडिक्टेड क्वेश्चंस मतलब ये प्रीवियस ट्रेंड्स को देखते हैं कोचिंग इंस्टीट्यूट्स और उसके बाद ऐसे हजार बारह सौ क्वेश्चंस का आपको बैंक दे देंगे जो कि अगले साल आने वाले हैं, ठीक है यार। तो वो क्वेश्चन बैंक होते हैं। तो आप ये दोनों अपना हर सब्जेक्ट वाइज सॉल्व करते रहो। सिमिलरली आप सेकंड ईयर में सेकंड ईयर में आपने देखा कि यार डिस्क्रीट मैथमेटिक्स है, operating system, networks, computer system, architecture, ठीक है। हो सकता है depending on college to college topics अलग हो, ठीक है, मैं एग्जांपल लेके बता रहा हूँ। तो आपने इन सबको साथ में पढ़ लिया, साथ में अपने वही प्रीवियस ईयर्स कर लिए और क्वेश्चन बैंक कर लिया, ठीक है। अब भैया उसके बाद समर ब्रेक आ गया, विंटर ब्रेक आ गया, जो यहाँ पे भी आएगा, उसमें क्या करना है? उसमें आपको रिवाइज करना है। रिवाइज क्या करना है? पिछले साल का करना है और उससे पिछले साल का करना है। यूं नहीं कि यार थर्ड ईयर में जैसे ही आए इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स भूल गए, वो चीजें हमें नहीं करनी, हमें रिवाइज करना है। समर ब्रेक्स हमारी दो महीने की होती है, विंटर ब्रेक्स हमारी एक महीने की होती है, टाइम बहुत है हमारे पास। थर्ड ईयर थर्ड ईयर में क्या करना है यार, जो भी आपके सब्जेक्ट्स हैं, ठीक है, देख लेना जो भी सब्जेक्ट्स हो, मैच the following करनी है, साथ में प्रीवियस ईयर करेंगे, साथ में क्वेश्चन बैंक करेंगे। ये चीजें हमने कर ली, सेम चीज पैटर्न फॉलो कर रहे हैं। दोबारा हमारी समर विंटर ब्रेक आएंगी, दोबारा रिवाइज कर लेंगे। उसके बाद आपका फोर्थ ईयर आ जाएगा। फोर्थ ईयर में आपकी क्या होंगी, placements. अब आपकी मर्जी है placements में बैठ रहे हो या नहीं बैठ रहे हो, पर कंसिडरिंग कि आप placements में बैठ रहे हो, placements ले लो, पर सितंबर सितंबर तक ले लेना यार जो भी आपको placements लेनी है, ठीक है, क्योंकि सितंबर के बाद अब आपको टेस्ट सीरीज लेनी है। टेस्ट सीरीज भैया अभी प्रीवियस ईयर कराया, क्वेश्चन बैंक कराया, अब ये टेस्ट सीरीज क्या चीज है? टेस्ट सीरीज क्या होता है यार, बेसिकली जो ऊपर के दो चार इंस्टीट्यूट्स होंगे, ठीक है, तो उनका वो अपनी टेस्ट सीरीज बनाते हैं, वहां पे आपको पचास से सत्तर टेस्ट दे देंगे। पचास से सत्तर टेस्ट किस टाइप के टेस्ट होंगे भैया? कुछ होंगे इजी लेवल के, कुछ होंगे आपके सब्जेक्ट वाइज, कुछ होंगे आपके फुल सिलेबस, समझ रहे हो, अलग अलग टाइप के। तो वो आपको टेस्ट ले लेने हैं और उनसे यार आपके नेक्स्ट लेवल मतलब पढ़ाई हो जाएगी, मतलब आप गॉड लेवल की पढ़ाई हो जाएगी। अगर आपने ये सारी चीजें कर ली, अगर आपने ये सारी चीजें कर ली तो आपको कोचिंग जाने की जरूरत नहीं है, आपको कोचिंग जाने की जरूरत नहीं है। तो भैया ठीक है, कंसिस्टेंसी तो समझ में आ गई मुझे कैसे मेंटेन करनी है कि जो भी जिस साल में जो पढ़ा रहे हैं उसके साथ साथ में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बैंक करते रहो। पर मेरा जो बुक फोबिया था, मुझे बुक से पढ़ने से बहुत डर लगता था, तो वो चीज मुझे कौन समझाएगा? वो चीज यार यूट्यूब आपको समझाएगा, ठीक है। यूट्यूब यूट्यूब कैसे समझाएगा? मेरी यार इंजीनियरिंग की जितनी भी पढ़ाई थी ना, जितनी भी पढ़ाई जितनी भी पढ़ाई मैं आपको बता रहा हूँ, कॉलेज के टीचर से आप कुछ, प्रोफेसर से आप उतना नहीं सीखते जितना आज के दिन आप यूट्यूब से सीखते हो। कोई भी सब्जेक्ट ले लो यार, कोई भी सब्जेक्ट, आप चाहे टी ओ सी ले लो, आप ऑपरेटिंग सिस्टम ले लो, आप कोई भी सब्जेक्ट उठा लो, बस इस सब्जेक्ट को नाम लिखो और यूट्यूब पे सर्च मार दो, एक से एक बढ़िया टीचर आपको मिल जाएगा जो इस चीज को आपको समझा रहा होगा, ठीक है। काफी सारे टीचर्स तो ऐसे होंगे जिनके खुद के ऑनलाइन गेट्स की अकेडमी होंगी, ठीक है, ऑनलाइन GATE की कोचिंग देते होंगे, तो वो मतलब अपने काफी सारे फ्री कोर्सेज भी ऐसे यूट्यूब पर डाल देते हैं। तो कभी किसी का पढ़ लिया, कभी किसी का पढ़ लिया, कभी किसी का पढ़ लिया, ठीक है, ठीक है यार। तो अब शायद पिक्चर आपको क्लियर हो गई होगी। कोचिंग लेनी है तो ऑनलाइन लेनी है या ऑफलाइन करनी है, डिपेंड आप पे करता है। आपको एक बार में सात घंटे पढ़ना है या घर पे बैठ के पढ़ना है, या फिर आपको डाउट्स ज्यादा आते हैं, कम डाउट्स आते हैं, आए तो आप किससे सॉल्व करवाओगे, मतलब वो सारी चीजें आपको खुद देखनी है। दूसरा, खुद से पढ़ना है तो कैसे पढ़ना है, चीजें I guess hopefully clear हो गई होंगी। मैंने बोला था मैं स्टेप टू थ्री फोर भूल जाऊंगा, तो ये यार आपका स्टेप वन है, इतना बड़ा step one. Step two three four क्या होंगे, बड़े नहीं है वो, बहुत छोटे छोटे हैं। आपका फरवरी में यार एग्जाम होता है, ठीक है, उसके बाद मान लो आपका GATE का स्कोर आ गया, तो उसके बाद क्या सिलेक्शन हो जाएगा? नहीं नहीं, उसके बाद आपको थोड़ी और मेहनत करनी पड़ती है। आपको यार depending on college to college, अगर हम सिर्फ Mtech की बात करें, Mtech और MS, जिस जब अगर जहाँ पे आप पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए किसी पर्टिकुलर कॉलेज में एडमिशन ले रहे हो, तो हर कॉलेज का अपना प्रोसीजर है। किसी के लिए कॉलेज में रिटन टेस्ट भी लेते हैं, ठीक है, आपके GATE स्कोर के साथ साथ वो आपका रिटन टेस्ट भी लेंगे। किन्हीं किन्हीं कॉलेजेस में आपका कोडिंग राउंड भी होता है। कोडिंग राउंड कोडिंग राउंड कौन लेता है भाई? Triple I T Allahabad for example, वो आपका मतलब कोडिंग राउंड भी लेते हैं। फिर एक और चीज भी होती है, इसके बाद आपका थर्ड राउंड होता है, वो होता है आपका इंटरव्यू। इंटरव्यू लगभग हर कॉलेजेस में होता है, अगर हम एक दो कॉलेजेस को छोड़ दें तो, समझ रहे हो यार। तो सिर्फ GATE नहीं है यार, GATE के बाद आपके कुछ कॉलेजेस होंगे जो आपका रिटन टेस्ट लेंगे, कुछ कॉलेजेस होंगे जो नहीं लेंगे, कुछ कॉलेज होंगे जो रिटन टेस्ट के बाद कोडिंग टेस्ट भी लेंगे, वो बहुत कम कॉलेजेस होंगे। कुछ कॉलेजेस होंगे जो इन तीनों के बाद आपका इंटरव्यू राउंड भी लेंगे, ठीक है, वो एक नॉमिनल सा होता है, उसमें ज्यादा कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। तो होपफुली वो बचे हुए दो तीन स्टेप्स ही मैंने बता दिए। होपफुली यार आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अगर फिर भी कोई डाउट बचे कमेंट सेक्शन में जल्दी से लिखो, मैं उसे एक्स्ट्रा नोट करके लिखूंगा और जल्दी उस पर वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। इसी के साथ चलते हैं यार, नीचे एक सब्सक्राइब बटन होगा अगर ऐसे और वीडियोस चाहिए, क्योंकि अब मैं करियर रिलेटेड काफी सारे वीडियोस बनाने वाला हूँ, ठीक है। तो अगर आपको ऐसे और वीडियोस चाहिए तो सब्सक्राइब करो। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर देना, और सबसे अच्छी चीज़ होती है शेयर करना, ठीक है। अगर आपको किसी क्रिएटर को सही में बस पसंद आता है, आपको उसका काम, उसका वीडियो शेयर कर दिया करो, तो उसकी रीच बढ़ जाती है और बच्चों के पास वो चीज़ पहुंचती है। So that is the best way to show your love. तो तब तक ले चलते हैं, see, have a good day, bye.